दोस्तों आपने स्टाप्लस का सीरिल साती भाना साथिया तो देखा ही होगा जिसमें हमें गोपी का किरदार निभाते हुए अभिनेतरी देवोलीना भटाचार जी नजर आई थी जिन्होंने बीते 14 नवंबर को अपने जिम ट्रेनर शाहनवास शेक से शादी रचाली जिनके शादी से पूरी टीव इंडरस्टी के साथ साथ दर्शक भी हैरान हो गए अब शाहनवास शेक की पूरी फैमली देवोलीना भटाचार जी की भी फैमली बन चुकी है जी हाँ इनके सुस्राल वाले भी देवोलीना से बहत प्यार करते हैं और इसलिए आज के हमारी इस 85 को सिवासागर में हुआ था और इसलिए इन्होंने यही के स्कूल से अपनी पढ़ाई पूरी की और आगे चल कर दिल्ली के नैशनल इंस्टिटूट और फैशन टेकनलोजी से अपनी आगे की पढ़ाई कंप्लीट की जिसके बाद उन्होंने इंडिया प्राइवेट लिम इसके चलते उन्होंने 2010 में डांसी डिया डांस में पाइटिसपेट किया और काफी पॉपुलर रही जिसमें इमेजन टीवी के सीरल सावरे सबके सपने में बानी का किरदार अदा करने का मौका दिया जिन्होंने इस किरदार को बखुबी पर उतारा बहनत और काभिलियत के चलते इन्होंने साथ मीबाना साथिया में जीया मानिक को रिप्लेस कर दिया और गोपी बहु के किरदार को बेहदी खुबसूर्ती से परदे पर उतारा और यही वो किरदार है जिसे लोग इन्हें आज भी जादा जाने लेकिन अगर बात करें इनके रियल लाइफ ननत औ पर उपलब नहीं है लेकिन कहा जाता है कि देवुरीना भटाचार जी के ननत और देवर इनसे बहुत प्यार करते हैं और देवुलीना यानि अपनी भावी की काफी जादर रिस्पेक्ट करते हैं और कहां ये भी जाता है कि उनके ननत इनके साथ एक बेस्ट फ्रेंड की पर दोस्तों आप देवोलीना भुटा चारजी के रियल लाइफ ननद और देवर के बारे में जानकर क्या कहना चाहेंगे आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ टीवी इंडिस्ट्री से जुड़िया से तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें